दो हज़ार तेईस में आईफोन खरीदने का सोच रहे हो और कंफ्यूज हो गए कौन सा आईफोन खरीदना चाहिए, तो आइए इस वीडियो में दो हज़ार सत्रह से लेके आज तक जितने भी आईफोन्स निकले उन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। वेदर एप्पल उनको सेल कर रहा है, नहीं कर रहा है, आपको ऑनलाइन रिटेलर से मिलेगा, ऑफलाइन रिटेलर से मिलेगा, या फिर आप सेकंड हैंड मार्केट से खरीदना चाहते हो। सो, सारे आईफोन्स के बारे में डिस्कस करेंगे सो that आपके सारे कंफ्यूजन्स दूर हो जाए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन अगर कोई नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। अब अगर आप ये सोच रहे हो कि दो हज़ार सत्रह से पहले वाले आईफोन में क्यों नहीं कवर कर रहा हूँ, तो उनमें तो iOS sixteen भी नहीं है, तो iOS seventeen तो बहुत दूर की बात है। तो दो हज़ार सत्रह के पहले के जो भी आईफोन्स है आइडियली मैं उनको रिकमेंड नहीं करूंगा। इसे दो हज़ार सत्रह के बाद के आईफोन्स के बारे में डिस्कस करते हैं, जिनमें सबसे पहले आता है आईफोन टेन। तो ये फ़ोन आपको अठारह से लेकर बाईस हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा। बहुत ही प्रीमियम फील देगा जब इस आईफोन को आप हाथ में पकड़ोगे। परफॉर्मेंस में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लैग भी नहीं करता है। इनफैक्ट अगर आप मेरे चैनल को पहले से फॉलो कर रहे होंगे तो आपको पता होगा one of my favourite phone है आईफोन टेन। लेकिन अगर कैमरा क्वालिटी की बात करें तो दो हज़ार तेईस के लिए बेस्ट क्वालिटी आपको देखने को नहीं मिलेगी आईफोन टेन में। हाँ, iOS sixteen आपको ज़रूर आईफोन टेन में देखने को मिल जाता है, लेकिन बहुत सारे मिसिंग फीचर्स भी है एंड शायद iOS seventeen भी इसमें आ जाए, लेकिन अगेन बहुत सारे ऐसे फीचर्स होंगे जो मिसिंग हो गए आईफोन टेन में, इवन इन iOS seventeen. वैसे देखा जाए तो सबसे सस्ते में सस्ता ओलेड डिस्प्ले वाला जो फ़ोन है वो यही फ़ोन है। सो, लेने के लिए आप ले सकते हो एक या दो साल के यूज़ के लिए, लेकिन ज़्यादातर लोग आईफोन एक दो साल के लिए नहीं खरीदते, लोग खरीदते पाँच साल छः साल के लिए। तो अगर आपका लंबा होराइजन है तो फिर आपको आईफोन टेन स्किप कर लेना चाहिए। लेकिन अगर आप एक दो साल के लिए और यूज़ कर लेना चाह रहे हो फ़ोन, आपको अच्छा डील मिल जा रहा है, तो फिर आप सर्टनली ये फ़ोन कंसिडर कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं दो ऐसे फ़ोन्स के बारे में जो उसी साल लॉन्च हुए थे, that is iPhone eight and eight plus. तो आईफोन एट आपको अराउंड ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास देखने को मिल सकता है, एट प्लस आपको फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास देखने को मिल सकता है। अब इनिशियली ये फोन जब लॉन्च हुए थे तब इनकी बिक्री इतनी अच्छी नहीं हुई थी, लेकिन later on second hand market में specially eight and eight plus ने पिकअप कर लिया था। तो येस, इन दोनों ही फोन्स में आपको iOS sixteen भी देखने को मिलता है, लेकिन अगेन जैसे कि मैंने आपको बताया इनमें आपको बहुत सारे ऐसे मिसिंग फीचर्स देखने को मिलेंगे जो आपको आइडियली iOS sixteen के लेटेस्ट फोन्स में देखने को मिलते हैं। सो ये दोनों फोन्स की जो डिजाइन है बहुत ही पुरानी हो चुकी है एंड गेमिंग के लिए भी ये फोन्स इतने अच्छे नहीं है। लेकिन अगर फिर भी आपको फिंगरप्रिंट चाहिए और अगर आपको सेकंड हैंड मार्केट में कोई अच्छा डील मिल जा रहा है तो फिर आप एक बार कंसिडर कर सकते हो, लेकिन पर्सनली मैं रिकमेंड नहीं करूंगा इन दोनों फोन्स के लिए। अब बात कर लेते हैं iPhone ten S and ten S Max के बारे में। तो ये दोनों फोन आपको ट्वेंटी वन थाउजेंड से लेकर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास देखने को मिल सकते हैं। एंड आईफोन टेन के कंपैरिजन में आईफोन टेन एस बेटर भी है एंड सेम डिजाइन आपको देखने को मिलती है। लेकिन अगर आपको फोर जी चाहिए तो iPhone ten S, ten S Max as well as iPhone ten में भी आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपको आईफोन टेन से थोड़ा सा बेटर चाहिए तो आप आईफोन टेन एस या फिर टेन एस मैक्स के लिए जरूर जा सकते हो।
लेकिन अगर आपको फाइव जी चाहिए तो फिर इन दोनों ही फोन्स को आपको अवॉइड कर लेना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं आईफोन टेन are के बारे में। तो सेकंड हैंड मार्केट में आपको ट्वेंटी थाउजेंड में आईफोन टेन are देखने को मिल सकता है, लेकिन देखा जाए तो बहुत बड़े बेजल्स देखने को मिलते हैं, कैमरा क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। एंड अगेन इस फोन में भी आपको फोर जी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो फोर जी से अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आईफोन टेन are एक बार आप कंसिडर कर सकते हो, लेकिन पर्सनली मैं स्ट्रांगली रिकमेंड नहीं करूंगा आईफोन टेन are के बारे में। अब बात कर लेते हैं एक टाइम का king of iPhones, that is iPhone eleven. तो ये फोन आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास देखने को मिल जाएगा। अगेन इस फोन में आपको फोर जी देखने को मिलेगा, एल सी डी स्क्रीन देखने को मिलेगी, राउंडेड एजेस देखने को मिलेंगे, थोड़ा सा ओल्ड डिजाइन हो चुका है ये वाला फोन। बेजल्स भी बड़े देखने को मिलेंगे आपको आईफोन इलेवन में, वो प्रीमियम फील आपको नहीं मिलेगा जो आपको आईफोन टेन एस या फिर आईफोन टेन में देखने को मिलता है। लेकिन एट the same time मैं ये भी कहूंगा इसकी जो डिजाइन है ओके है। इनफैक्ट अगर आप आईफोन टेन are खरीदेगा सोच रहे हो तो उससे तो आपको एक लेटेस्ट मॉडल मिल जाता है आईफोन इलेवन में। एंड अबव ऑल अगर आप गेमिंग के लिए यूज करना चाहते हो आईफोन इलेवन को तो आप जरूर यूज कर सकते हो, लेकिन थोड़ी बहुत हीटिंग आपको इसमें महसूस हो सकती है। सो बेसिकली आईफोन इलेवन इतना बुरा भी फोन नहीं है, काफी अच्छा खासा फोन है, लेकिन अगर आपको फोर जी से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, उसकी डिजाइन से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, that is थोड़ी सी ओल्ड डिजाइन हो चुकी है कंपेयर टू आईफोन ट्वेल्व, थर्टीन या फिर फोर्टीन, तो अगर इन दोनों चीजों से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आप आईफोन इलेवन जरूर कंसिडर कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं iPhone eleven pro and eleven pro max के बारे में। तो पर्सनली मेरे को लगता है कि सेकंड हैंड मार्केट में इसकी प्राइस काफी एक्सपेंसिव है, तो प्राइस को अगर माइंड में रखें तो आइडियली आपको ये फोन को अवॉइड कर लेना चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं iPhone S E two as well as S E three के बारे में। तो दोनों ही फोन में आपको अच्छी बैटरी देखने को नहीं मिलेगी, सुपर ओल्ड डिजाइन है, कैमरा भी इतनी अच्छी नहीं है, नाइट मोड का ऑप्शन नहीं मिलता है, and most importantly second hand market में आपको जो इसकी वैल्यू मिलती है वो इतनी अच्छी भी नहीं मिल रही है। सो, उस प्राइस ब्रैकेट में बहुत सारे ऐसे आईफोन्स हैं जो आपको आइडियली कंसिडर करने चाहिए rather than iPhone S E two या फिर एस ई थ्री। हाँ, अगर आप टच आईडी के फैन हो तो फिर आप iPhone S E two and S E three consider कर सकते हो। अब अब तक जितने भी आईफोन्स मैंने आपको बताया उन सब में फिफ्टी फिफ्टी था, कुछ को मैं कंसिडर कर सकता हूँ, कुछ को नहीं कंसिडर कर सकता हूँ, लेकिन अगला जो आईफोन है वो मैं श्योरली आपको रिकमेंड करूंगा एंड वो है हमारा iPhone twelve. So iPhone twelve नया अगर आप लेने जाओगे तो आपको फिफ्टी थाउजेंड के आसपास देखने को मिल सकता है, लेकिन अगेन आज की तारीख में अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट पे आपको फिफ्टी फोर थाउजेंड में मिल रहा है iPhone twelve and second hand market में आपको थर्टी टू थाउजेंड के आसपास देखने को मिल सकता है। अब ये फोन में आपको फाइव जी मिल जाता है, ओलेड डिस्प्ले मिलता है, वो लेटेस्ट बॉक्सी डिजाइन देखने को मिलती है जो पर्सनली मेरे को बहुत ही पसंद है। एंड श्योरली मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आईफोन ट्वेल्व अगर आप खरीदने का सोच रहे हो तो आंख बंद करके खरीद सकते हो। लेकिन एट the same time मैं ये भी कहूंगा कि फिफ्टी फोर थाउजेंड में ये आईफोन खरीदने जैसा नहीं है। अच्छी डील अगर आपको मिल जाए या फिर अगर सेकेंड हैंड मार्केट में आपको कोई अच्छी वैल्यू मिल जाए तो फिर आप इसको कंसिडर कर सकते हो। अब बात करें तो आईफोन ट्वेल्व मिनी के बारे में।
बहुत ही छोटा फ़ोन है, छोटी बैटरी है, गेमिंग के लिए बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन अगर आपको as a secondary phone use करना है तो फिर आप iPhone twelve mini consider कर सकते हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं मेरे चहेते फ़ोन के बारे में, that is iPhone twelve pro and twelve pro max. तो बढ़िया कैमरा आपको देखने को मिल जाती है, नाइट फोटोग्राफी मिल जाती है, एच डी आर वीडियो इसका बहुत ही अच्छा है एंड प्रो मॉडल्स में आपको लाइडार सेंसर मिल जाता है, प्रो रॉ फोटोज का ऑप्शन मिल जाता है एंड ट्वेल्व प्रो मैक्स तो ट्वेल्व प्रो से बेटर है, स्पेशली उसकी अगर कैमरा की बात करें। एंड प्राइजेस की बात करें तो सेकंड हैंड मार्केट में आपको फोर्टी सेवन थाउजेंड से लेके फिफ्टी फाइव थाउजेंड के बीच में देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं iPhone 13 के बारे में। तो एक नो ब्रेनर है iPhone twelve अगर मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ तो iPhone 13 तो आपको सर्टेनली रिकमेंड करूंगा, लेकिन आज की जो प्राइस है वो थोड़ी सी ज़्यादा है, आपको फिफ्टी नाइन थाउजेंड में फिलहाल मिल रहा है फ्लिपकार्ट पे। तो आइडियली अगर आज के तारीख में iPhone 13 आप खरीदने का सोच रहे हो तो फिफ्टी थाउजेंड एक सही वैल्यू होगी एंड अगर आप थोड़ा सा वेट कर सकते हो तो बिग बिलियन डे में इसकी प्राइस काफ़ी गिर भी सकती है, that is fifty thousand के नीचे भी आ सकती है, तो वो प्राइस परफेक्ट होगी iPhone 13 के लिए। सो, अगर आज खरीदना चाह रहे हो तो फिफ्टी थाउजेंड की प्राइस सही रहेगी iPhone 13 के लिए, लेकिन अगर आप सितंबर या फिर अक्टूबर के लिए वेट कर सकते हो तो फिर आपको और भी सस्ता देखने को मिल सकता है iPhone 13। एंड अगर आप iPhone twelve and iPhone thirteen के बीच में कंफ्यूज हो तो फिर आपको बेटर ब्राइटनेस iPhone 13 में मिलेगी, बेटर कैमरा देखने को मिलेगी एंड सर्टेनली बेटर बैटरी भी देखने को मिलेगी। आफ्टर ऑल iPhone 13 एक लेटेस्ट फोन है कंपेयर टू iPhone twelve, लेकिन दोनों ही फोन्स में रिकमेंड करूंगा आपके बजट में जो भी सेट होता है iPhone twelve या फिर iPhone 13, आप दोनों में से कोई भी कंसिडर कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं iPhone 13 mini के बारे में। अब पर्सनली मेरे को मिनी मॉडल इतने ज़्यादा पसंद नहीं आते हैं, छोटी स्क्रीन आपको मिलती है, बैटरी भी छोटी मिलती है, तो आइडियली iPhone 13 mini में बोलूँगा स्किप कर लो। रादर अगर आपको लेना ही है तो आप iPhone twelve ले सकते हो जो आपको सेम प्राइस में देखने को मिलेगा। ऑफकोर्स iPhone 13 mini का जो बेस वेरिएंट है वो है one twenty eight G B, जबकि iPhone twelve है सिक्सटी फोर जी बी, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूंगा iPhone twelve कहीं ज़्यादा बेटर है थर्टीन मिनी से, at least in terms of the display size. So ये मेरी पर्सनल फीलिंग है कि मिनी मॉडल्स मैं पसंद नहीं करता हूँ। एंड सेम हुआ एक्चुअली एप्पल के अगर आप लाइनअप देखोगे तो मिनी मॉडल्स इतने अच्छे बिके भी नहीं है। लेकिन चलिए अब बड़े फोन्स के बारे में बात कर लेते हैं, that is thirteen pro and thirteen pro max. So ये दोनों ही फोन्स एप्पल ने डिसकंटिन्यू कर दिए, तो ग्लोबली that is internationally ये दोनों फोन्स आप खरीद सकते हो, या फिर अगर कोई रिटेलर ये दो फोन्स बेच रहा है तो वहां से खरीद सकते हो, या फिर आप सेकंड हैंड मार्केट को भी कंसिडर कर सकते हो। तो thirteen pro and pro max में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। दोनों ही फोन्स बढ़िया है, अगर आपको अच्छी प्राइस में देखने को मिलता है तो आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। एंड प्रो लेना चाहिए या फिर प्रो मैक्स लेना चाहिए, ये डिपेंड करता है आपको कौन सी साइज चाहिए। तो प्राइजेस की अगर बात करें तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास आपको प्रो सेकंड हैंड मार्केट में मिल सकता है एंड प्रो मैक्स आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड में सेकंड हैंड मार्केट में देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं iPhone 14 के बारे में। अब जब से फोन लॉन्च हुआ है इनफैक्ट लॉन्च होने से पहले मैं काफ़ी सारे वीडियोस में आपको बता चुका हूँ कि iPhone fourteen आइडियली आपको स्किप कर लेना चाहिए, क्योंकि इतना कोई मेजर डेवलपमेंट नहीं दिख रहा है कंपेयर टू iPhone thirteen. तो अगर आज के तारीख में आपको वैल्यू फॉर मनी फ़ोन खरीदना है तो आप iPhone thirteen के लिए जाइए, ना कि iPhone fourteen के लिए, क्योंकि iPhone thirteen and fourteen में फिजिकली तो आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, थोड़े बहुत फीचर्स एडिशन जरूर देखने को मिलते हैं। That is iPhone fourteen में आपको एक्शन मोड मिल जाता है, क्रैश डिटेक्शन मिलता है, कुछ एक्स्ट्रा फाइव जी बैंड्स देखने को मिलते हैं, लेकिन पर्सनली मेरे को नहीं लगता कि इतना कुछ इंपॉर्टेंट है ये सारे फीचर्स iPhone fourteen के लिए। और वैसे भी iPhone fourteen आपका same sixty hertz refresh rate देता है, तो अगर आपको one twenty hertz refresh rate चाहिए तो रादर आपको iPhone thirteen pro के लिए जाना चाहिए। लेकिन मैं ये भी कहूंगा अगर आप थोड़ा सा वेट कर सकते हो, that is big billion day में iPhone fourteen fifty thousand के आसपास देखने को मिल सकता है। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि इस प्राइस में बहुत कम लोगों को iPhone fourteen मिलेगा, लेकिन एटलीस्ट उस टाइम पे आपको iPhone fourteen around fifty thousand के आसपास देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर आपको आज के तारीख में फ़ोन खरीदना है तो रादर मैं सजेस्ट करूंगा iPhone fourteen आपको स्किप कर लेना चाहिए। आप iPhone thirteen ले सकते हो, ट्वेल्व ले सकते हो, रादर आप iPhone thirteen pro भी ले सकते हो, लेकिन फोर्टीन अगर आपको लेना ही है तो थोड़ा सा और वेट कर लीजिए। एंड iPhone fourteen plus की बात करें तो अगर आपको बिगर साइज चाहिए, फोर्टीन प्रो मैक्स के कंपैरिजन में आपके जो वेट है वो कम चाहिए, एंड अगर आपका बजट उसको परमिट करता है तो फिर आप iPhone fourteen प्लस कंसिडर कर सकते हो। तो नया फोर्टीन प्लस आपको नाइन्टी थाउजेंड के आसपास देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं iPhone fourteen pro and pro max के बारे में। तो मैं ये कहूँगा आंख बंद करके ले लो, अगर आपको बेस्ट एंड ग्रेटेस्ट चाहिए आज के तारीख में तो इसमें कोई भी डाउट नहीं, iPhone fourteen pro max, iPhone fourteen pro सबसे बेस्ट आईफोन है आज के डेट में। तो इनमें आपको बेटर कैमरा सर्टनली देखने को मिल जाती है, डायनेमिक आइलैंड मिल जाता है, एंड वो सेम प्रीमियम फील देखने को मिलता है आपको iPhone fourteen pro and pro max में। लेकिन इंडिया में अगर इसकी प्राइस की बात करें तो one point three lakhs and one point four lakhs. तो अगर आप इंटरनेशनल मार्केट से iPhone fourteen pro या प्रो मैक्स खरीद सकते हो तो सर्टनली वो ऑप्शन आपको कंसिडर कर लेना चाहिए। डिटेल में अगर आपको जानना तो मैंने वेरियस वीडियोस बना के रखे हमारे चैनल पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में as well as I button में देखने को मिल जाएगी। सो, ये सब मेरे पर्सनल चॉइसेस थे, लेकिन आप जानते हो कि एप्पल के आईफोन्स काफ़ी अच्छे होते हैं in terms of performance, lag नहीं करते, पुराना से पुराना आईफोन भी अच्छा चल जाता है आज के तारीख में। सो, कोई भी आईफोन आप खरीद लो, आप गलत नहीं होंगे। लेकिन मेरे पर्सनल जो रिकमेंडेशंस है वो मैं आपको स्ट्रांगली इस वीडियो में बता चुका हूँ। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहो ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।